आज के जमाने में 16 टेरा गाड़ी की मार्केट बहुत ज़्यादा बन चेकिए जब भी गाड़ी लेने वाला होता है अंडरलोड में 16 टेरा सबसे ज़्यादा पासिंग आपको मिल रही है और दूसरी बात है कि दो गाड़ी यहां पर ज्यादा भी करें एक टाटा की है और द काम करने वाले वह भी सारी जानकारी आपको यहां पर साथ की साथ देते रहने वाले हैं तो जल्दी करते हैं इस गाड़ी की वीडियो शुरूआत नमस्का दोस्तों में नाव है जस्पाल सिंग और स्वागत आपका यूट्यूब चैनल गिल ट्रक बॉड़ी समाना पर शो विसकस फैन यहां पर कलच विसकस फैन दे दिया है और यह कूलिंग गाड़ी की वह यहां पर सेंटर कूलिंग यहां पर रेडियेटर फैन दे दिया है इस गाड़ी में यहां पर दो तरह की इंजिन आ जाते हैं एक सीरीज का है वह आपको मैं अंदर जाकर यहां पर दिख दाइसो होस्पावर का इंजन दिया हुआ है जिसमें आपको 900 Nm के आपको यहां पर हैवी टॉर्क मिल जाती है H का मतलब है H series engine है G का मतलब है cowl variant cowl facial है तो यहां G के पर यहां पर change भी कर सकते हो आप जिस तरह कि आप इनके company के तीन cabin आते हैं M cabin, U cabin और N cabin जो M cabin है वो simple cabin है उसमें कोई ज्यादा जाना कोई समान नहीं लगा होता उसके बाद आता है economy प्लस एक सोड़ा से comfort cabin आ जाता है उसमें U cabin आता है और एक सबसे ज़्यादा premium cabin आता है जैसे Tata का Prima cabin आता है उस तरह cabin आता है उसको बोलते है N cabin वो भी आप यहां पर तीनो cabin वहां इस गाड़ी में ले सकते हो प्लस चौसा variant है वह काउल भी आप यहां पर ले सकते हो यहां पर headlights के लिए पहला option आता था कि headlights यहां पर दियो थे पर अभी यहां पर headlights निकाल दिया है सिंगल हेडलाइट से यहां पर मिलती है हलोजन बर्ग साथ इंडिगेटर से यहां पर हलोजन बर्ग के साथ आ जाती है reflecting रहती है है यह भी बंपर है नोडो ब्रैकेट के साथ आगे जो अटेजमेंट है वह सारी नोडो ब्रैकेट के साथ में बनाई हुए है मौडूलर फॉर्म यहां पर आ चुकी है बी एस में लेडर क्या बोलती है कि यह हमारी छे चक्का गाड़ी है उसकी यहां पर स्पेर पार्ट की चेंजेविल्टी आप गोडे तक कर सकते हैं जो पच्पन पच्छीस आ रहा है पच्पन तीस आ रहा है उसके साथ आप कमपै लगा हुए गाड़ी में पहले के मुकाबले बहुत जादा बड़ा लगा दिया है दिक्कत थी लेलेंड में कि कंप्रेशर सही नहीं होता था अभी यहां है उसकी सेंब्ली यहां पर अच्छी तरह से फिट की हुई है नो डाउट यहां से भी हम उसको सेफटी कर देंगे यहां पर जो एर क्रिंटर की जो माउथ इंटेक है तो वो यहां से ले रहा है पर यहां पर कोई भी यहां पर ग्रिल में जो सामने ग्रिल है उसमें शेक हुए रहा नहीं कि यहां पर गैपिक नहीं दी तो फिक्स कर सकी है तो क्या होता है कि यहां से ही वो ले पाएगा तो तो मेरे को सब्सक्राइब यह अजीव लगा है उसके बाद हम बात कर लेते हैं यहां पर ABC पैडल्स एक्सिलेशन टोटली इलेक्ट्रोनिक है बेक्स की बात करें तो प्रेशर बेक्स प्लस ABS बेक्स आपको यहां पर मिल लेंगे ले पार्ट की और कलच यहां पर 355 mm का यहां पर कलच दीया हुआ हैгब द ही एर असिस WoolQUa कर दिया वह और यहीं पर जो सीटस ब्हां पर यहां पर बैक इह पर पीषे रों कल सकते हो रह ऐ पीछे का सब्सक्राइब करेंगे तो अच्छी और हो जाती है अंदर के पार समूपर चलकर बात करेंगे तो यहां पर जो साइड मड़ फ्लैप्स आ हैं वह काफी यादा बाहर दिका लें उनको हम काटकर जैसे टाटा की तरह हैं वैसे बना देंगे पूरी शेप में लेकर आ एफ जो सारे पर्टिलेट मैटर जो इन्वाइर मेंट को प्लूट करते हैं वो सारे यहां पर अची सब्सक्राइब कर साफ हो जाते हैं रीड epilepsy में वह बहूंए सबसे और राइवा में सबसे खास बात मैं मून हो सबसे आदा जो गाड़ी यहां पर heat नहीं हो पाती तो यहीं पर बात करें हम आगे जो दोनों axels है axels की देखो मैं आपको पहले detail में बात करता हूँ यहां पर 5 axels कैसी आपको यहां पर मिलने वाले हैं तो सबसे पहले बात करते है front axle reverse ilia type यहां पर front axle अपने को मिल जाता है उसके बाद आयाता है यहां पर 2 एक्सल, दोनों ही एक्सल यहां पर स्टेरिंग एक्सल यहां पर आ जाते हैं, 7-7 टंड की यहां पर कपैस्टी के यहां पर दोनों एक्सल हैं, और उसके बाद यहां पर आयाता है लिफ्टर एक्सल, सेंटर में यहां पर लिफ्टर एक्सल ल पर कोई यहां पर ज्यादा मैं जटका नहीं देती, जैसे पहले कई गाड़ियां में यहां पर आया था, वहां पर जटका बारती थी, तो वह यहां पर अभी निकल चुका है, और जो एक्सल है, वह वी टाइप यहां पर बेंट डला हुआ है, तो उसके बाद जैसे हम यहाँ पर एक्सल उठाएंगी, तो वहाँ पर आप देखिए, बिल्कुछ समूर्थ तरीके से एक्सल उठ रहा है, कोई यहाँ पर ज्यादा गाड़ी को यहाँ उठाने में यहाँ पर प्रवर्म नहीं आ रही है, क्योंकि 34 तन का यहाँ पर पेलोड इस गाड़ी में है, गेरबॉक्स भी यहाँ पर हैवी है, नाइन स्पीट का यहाँ पर हैवी गेरबॉक्स लगा हुआ है, और उसके बाद आता है, लास्ट एक्सल जो की है, फिफ्ट एक्सल जो की डमी एक्सल है, पीशे यो टेंडम वेट है दोनों एक्सल का वो 21 टन का यहाँ पर मिल जाता है, गाड़ियां यहाँ पर आपको 28-fit वेरियंट, 30-fit और 32-fit वेरियंट में आ रही है, तीन तरह के डेकलेंट इस गाड़ी में यहाँ पर आ रहे हैं, और ध्यान रखने वाली बात है कि तीनों वेरियंट में आपको सिंगल वील वेस मिलेगा, 6600 mm का यहाँ पर वील वेस मिलने वाला है, वो चेन ही होता है, फिर पीशे से जो चेसिस है वो एक्सेंड हो जाती है, 48-liter का यहाँ पर आपको एड़वियू टैंक मिल जाता है, यूरिया टैंक मिल जाता है, बैलून्स की जो शिफ्टिंग है वो बहुत जादा शानदार यहाँ कर गारी आपर की हुई भी और है आप यहीं पर बात कर लेते हैं और यहीं पर बात कर लेते हैं हम गाड़ी में यहां पर पर आपको पैरागाली का अप्शन में लेसाथ पर अभी इस गाड़ी में यहाँ पर वो सैमी लिफ्टिकल लिफ स्प्रिंग से आपको मिल जाएंगी चैसिस की बात करें तो चैसिस थाड़े आठ ऐसे थे हैं हुए है यू टाइब कंस्रक्षिन की हुई है प्लस बोल्टिंग प्लस रिप्टिंग क्रस्रक्षिन के साथ क्रॉस में बढ़न एक लेलन में सबसे ज़्यादा खासियत है कि लेलन जो अपनी गाडियां बनाता है मजबूत बहुत होती है टाटा के मुगाबले इस चैसिस का करवेट भी यहाँ पर है भी है मैंने करवेट भी करवाया था उसका मैं आपको यहाँ पर लिंक दे रहा हूँ वह भी आप यहाँ पर देख सक पर है लिख साथ दिक्कत आती है यहाँ पर खोलने में प्रेंश टैंकी है वो सारी यहां पर updates की हुई आए तिक्षाइड की है तांकि यह साइड की स्पेस वह यहाँ पर काम में या सके यह यह अपर एक्सल लगा हुए जिसमें आपको यहाँ पर टेलिमेटिक मिल जाते है ennitigle the system मिल जाता है आइ-gends6 के यहाँ पर टेलिमेटिक आप सेदा लेने कि यहाँ जाए ठ्लेड़ करते हैं गारी की जो maintenance र खरकाव है उसमें काफ़ जाती है और दो बैटरी यहाँ पर मिल 128 20 डेडियर 2 आपने को यहां पर मिल जाते हैं उपर चुटने के लिए यहां पर आप असानी से याप उपर सकते हूं और अभी मैं आपको दिखाता हूं इंजन कैसा इंजन साउड कैसे वो सारी चीजें आपको दिखाने बाला हूं यहां पर आयाद है इंजन की दिस्प्रेस्मेंट दी हुई है दाइसो होस्पापन नौसो मीटर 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 की टॉक दी हुई है काफी अच्छी पावर है और मैं जब यह गाड़ी चलागी है बहुत जादा स्मूज चलती है एक्सलेशन जब दबाते हैं तो चैसिस की बाते नहीं गाड़ी यहां नए इंजन अइस निया गयर लगा हुआ है और 9-speed का यहां पर गेरवॉक्स लगा हुआ है क्रॉलर गयर भी यहां पर साथ में लगा हुआ है रिवर्स गयर भी यहां पर है है विद्युटी वाला गेरवक्स है और मिन बात है केवल शिफ्टिंग है ट्रोड गाडिहें यहां पर देह जो प्रेशरास एर एर वूस्टर के साथ यहां पर कलाच आता है और गेर देखो को तक है आओ यहां पर मिल जाता है इंग प्रणी की बात कर सा empathy खविकली इंगेर शोग लेंगा यहां पर इंजन है थोड़ा सब मैं आपको साउंड टेस्ट करवाता हूं कैसी साउंड इस इंजन की जैसे ही हम एक्सिलेट करेंगे आप यहां पर चेक कर सकते हूं थी है। कि करो पूलिंग फंक्षन बहुत बढ़िया कर दिया है इस इंजन में यो रेडियेटर फैन है वह विसकस फैन दे दिया है Lus schein rid 제 मैलेज की बात करें तो इस गाड़ी में यह चाहां पर आप बोन अट है वो गर्म ना हो हीट अंधर ना आए कैबिन जब हम बढ़ाएंगे तो यहां पर खुला डूला कैबिन बनता है कोई परशानी नहीं आती अरहाम से दो बंदे अरहाम से रात को जहां पर सो सकते हैं ड्राइवर प्लस को ड्राइवर और बात कर लेते हैं यहां पर प्राइस एक पड़ा है एक तालीस लाख पचास हजार रुपया अठाइस फिट वेरियंट का अपॉल उटायज लगे हुए गाड़ी में और रही बात अगर आप गाड़ी थोड़ी सी बढ़ी वाल लेते हो तो थोड़ा सा प्राइस बढ़ेगा टाटा के मुगा आप ले अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो इंटरस्टिंग लगी हो आपने नया कुछ सीखा हो तो प्लीज हमारी चैनल को सब्सक्राइब यू कर लेना मैं मिलता आपको ऐसे इंटरस्टिंग उरिक साथ नमस्का दोस्तों जय हिंद वांदे मात्रम